नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का राइस स्मार्ट के छोटे प्लेटफॉर्म rice smart hindi पे। मैं हूं अखिलेश अवस्थी। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे, मैं भी आपके सामने बहुत अच्छा हूं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, फ्राइडे को मैं आपके लिए लेकर के आता हूं रिवीजन क्लास। तो अगेन फरवरी की तीन क्लासेस हम रिवीजन कर चुके हैं, आज ये फरवरी की चौथी क्लास है। इसके बाद हम रिवीजन करेंगे मार्च का। इसकी एक प्रॉपर प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है, उसमें आप जनवरी के क्लासेस देख सकते हैं, फरवरी की क्लासेस दे, देख सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हर महीने के क्वेश्चंस हैं वो हम यहाँ पर करवा रहे हैं। तो पिछले छः माह के, तो जनवरी है, फरवरी चल रही है, इसके बाद आएगा मार्च, अप्रैल, तो लाइन से ये चलता रहेगा। प्रत्येक फ्राइडे सुबह आठ बजे ये क्लास आपको देखने को मिलती है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी रिवीजन वाली क्लास। तो आइए देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। तो पहला प्रश्न है यहाँ पर, Prime Minister Narendra Modi inaugurated the first Hindu temple Bochan Bochasanwasi Akshar Purushottam Swaminarayan, यानी कि जिसे बैप्स के नाम से जाना जाता है, BAPS Hindu temple in United Arab Emirate, यानी कि यूएई में सबसे बड़ा हिंदू टेम्पल ओपन किया गया है। बैप्स हिंदू टेम्पल के नाम से जाना जाएगा ये टेम्पल, स्वामीनारायण जी का ये टेम्पल है। बेसिकली कहां पर, यूएई में, यानी कि यूनाइटेड अरब इमिरेट्स में कहां पर इस मंदिर को स्टैब्लिश किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों अबू धाबी। अबू धाबी में ये मंदिर एस्टैब्लिश किया गया है, जिसका उद्घाटन भी प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया है। यहाँ पर प्रधानमंत्री मोदी जी ने, ये आप देख सकते हैं कुछ फोटोज हैं जो नरेंद्र मोदी जी जब वहां पर उद्घाटन करने के लिए गए थे तब की हैं। अगेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यहां पर इनॉग्रेट किया है बोचनवासी अक्षर पुरुषोत्तम अक्षर पुरुषोत्तम स्वामीनारायण संस्था, यानी कि ये संस्था है जिसका ये टेम्पल है। तो बेसिकली इसे नाम दिया गया बैप्स हिंदू टेम्पल। तो कहां पर, अबू धाबी में, और ये पहला हिंदू टेम्पल है यूनाइटेड अरब इमिरेट्स का, यानी कि यूएई का। पिंक सैंडस्टोन से टेम्पल बना हुआ है, सत्ताईस एकड़ में फैला हुआ है अबू धाबी में। ठीक है, one of the largest in Middle East, मध्य मध्य पूर्व में ये सबसे बड़ा बना हुआ मंदिर है। ठीक है, और जो मिडिल ईस्ट है ना, यूएई जो है ना, while Islam is the official religion of the UAE, ये तो पता ही है, यानी कि चर्च सॉरी मस्जिदें तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी ही मिलेंगी। The country is home to about 3.6 million Indian workers, लगभग 3.6 मिलियन इंडियन वर्कर्स यहाँ पर काम करते हैं यूएई में। 3.6 मिलियन का मतलब हो गया 36 लाख, 36 लाख भारतीय यहाँ पर काम करते हैं। तो भारतीयों को अपना टेम्पल यहाँ पर भी मिल सकेगा। तो यह पहला हिंदू टेम्पल है, बैप्स हिंदू टेम्पल, याद रखिएगा। अगला प्रश्न, Which team has won the 15th CEC Ice Hockey Cup Championship at Khri Sultan Chu Ice Hockey Rink, Kargil, Ladakh? Basically Kargil Ladakh पे आयोजित पंद्रहवीं CEC आइस हॉकी कप किसने जीत लिया है? ये चैंपियनशिप किसने अपने नाम कर ली है? तो बेसिकली इसको जीत लिया है द्रास वॉरियर्स ने। किसने जीत लिया है? Dras Warriors is the right option. तो द्रास वॉरियर्स ने जीत लिया है पंद्रहवां CEC ice hockey cup championship. कहां पर खेला गया है? तो Khri Sultan Chu ice hockey rink, और ये कहां पर एस्टैब्लिश्ड है? कारगिल लद्दाख में। तो कारगिल लद्दाख में फाइनल आयोजन किया गया था। They achieved victory against United Chiktan.
यूनाइटेड चिकटन को हरा करके द्रास वॉरियर्स ने एक खिताब अपने नाम पर किया है। Wasim Bilal earned the prestigious title of the man of the series and man of the match. तो मैन ऑफ द मैच और मैन ऑफ द सीरीज का टाइटल वसीम बिलाल को यहां पर प्रदान किया गया है। District youth services and sports, यानी कि लद्दाख का district youth services and sport department इस टूर्नामेंट को प्रत्येक वर्ष आयोजित करता है। 31 मेंस टीम, 41 पुरुषों की टीमों ने और 4 महिलाओं की टीमों ने यहां पर पार्टिसिपेट किया था इस टूर्नामेंट में। वीमेन में अगर बात करें, जैसे पुरुषों में तो आपको पता चल गया द्रास वॉरियर्स ने जीता है, महिलाओं में बात करें यहाँ पर, ठीक है, तो ये कौन सा है, ये बोध खारबो, ठीक है, बोध खारबो वीमेन्स टीम ने वीमेन्स कप जीत लिया है बाय डिफीटिंग वाखा मुल, मुल्बके है। तो वाखा मुल्बके को हरा करके, हरा करके बोध खारबो महिला टीम ने ये आइस हॉकी कप अपने नाम कर लिया है। तो महिलाओं में भी बता दिया, पुरुषों में भी बता दिया, दोनों में ध्यान रखिएगा। आगे आते हैं दोस्तों, आईपीएल तो समाप्त हो चुका है क्योंकि रिवीजन चल रहा है, तो बात फरवरी की चल रही है, तो फरवरी में स्पॉन्सर्ड आ रहे थे। तो basically Chennai Super Kings, Chennai Super Kings जिसके कर्ता धर्ता महेंद्र सिंह धोनी जी थे, पिछले साल चेन्नई सुपर किंग ने ही आईपीएल जीता था, ठीक है। इस बार किस टीम ने जीता है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, कमेंट सेक्शन में, ठीक है, जल्दी से बता दीजिए। और मुझे भी लग रहा है आपको पता चल गया होगा, कोलकाता नाइट राइडर्स। यस, तो बेसिकली चेन्नई सुपर किंग्स का आधिकारिक प्रायोजक कौन बन गया है? यह आधिकारिक प्रायोजक बन गया था Emirates airlines, Emirates sorry Emirates नहीं, एतिहाद एयरवेज, एतिहाद एयरवेज ये ऑफिशियल, ऑफिशियल पार्टनर बन गया था चेन्नई सुपर किंग्स का। और जब जो ऑफिशियल पार्टनर होगा, देख सकते हैं टी शर्ट पर 7 नंबर धोनी की ही टी शर्ट है और पीछे आप देख सकते हैं एतिहाद लिखा हुआ है। तो अगेन स्पॉन्सर का मतलब ये होता है जो उस टीम को अपना सपोर्ट दे, फाइनेंशियल रूप से हेल्प करे, वो स्पॉन्सर होता है बेसिकली। और एतिहाद ने, ठीक है, बॉलीवुड एक्टर कैटरीना कैफ को अपना ब्रांड एम्बेसडर भी बना दिया है। तो एतिहाद एयरवेज की ब्रांड एम्बेसडर कौन बन गई? कैटरीना कैफ बन गई। हाल ही में कुछ और एम्बेसडर बने थे, जैसे श्याम स्टील के कौन बन गए थे? रवि किशन। नीरज चोपड़ा को किसका बना दिया गया था? ठीक है, ये न्यू ब्रांड एम्बेसडर बन गए थे टीम वीजा के, यानी कि वीजा, वो जो कार्ड आप देखते हो ना, वीजा कार्ड, आपके पास जो डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड है जिस पर वीजा या मास्टर कार्ड लिखा हुआ है, मैं उसी की बात कर रहा हूं। आगे देखते हैं यहां पर अगला प्रश्न, United World Wrestling lift suspension on India, where is the headquarter of UWW located? United World Wrestling, again आपको पता है रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया जो है डब्ल्यूएफआई, डब्ल्यूएफआई को सस्पेंड कर दिया गया था।
क्यों सस्पेंड कर दिया गया था? क्योंकि आप जानते हैं यहाँ पर उसके जो कर्ता धर्ता थे, जो चेयरमैन थे, वो थे ब्रजभूषण शरण सिंह। उन पर, ठीक है, यौन शोषण के आरोप लगे थे, जिसके चक्कर में यहाँ पर रेसलिंग सही से नहीं हो पा रही थी। जो रेसलिंग प्लेयर्स थे वो सारे के सारे धरना प्रदर्शन कर रहे थे। That's why wrestling federation of India को सस्पेंड कर दिया गया था इंटरनेशनल बॉडी से। जैसे क्रिकेट में जानते हो ना आईसीसी, बीसीसीआई, तो बीसीसीआई एसोसिएटेड है किसके साथ? आईसीसी के साथ। अगर आईसीसी बीसीसीआई को सस्पेंड कर दे तो इंडिया में ना तो कोई इंटरनेशनल मैच होगा, ना इंटरनेशनल मैच में इंडिया टीम खेल पाएगी, ये फायदा नहीं मिल पाएगा। तो यूडब्ल्यूडब्ल्यू ऑर्गेनाइजेशन है जो पूरे वर्ल्ड की रेसलिंग फेडरेशंस को देखती है, वो सभी इसके सदस्य हैं। तो अगेन उसने इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? तो लॉसाने स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर लोकेटेड है दोस्तों। तो इसने जो बैन लगाया था वो बैन को लिफ्ट अप यानी कि हटा दिया है। तो United World Wrestling also directed that no discriminatory action against Bajrang Punia, Vinesh Phogat and Sakshi Malik for protest. Again इन लोगों ने सबसे पहले प्रोटेस्ट को आगे, ठीक है, लीड किया था, बजरंग पुनिया, विनेश फोगाट और साक्षी मलिक। तो कहा गया है इनके अगेंस्ट में कोई भी डिस्क्रिमिनेटरी एक्शन ना लिया जाए, इसकी भी सिफारिश करी थी। तो अगेन नहीं लिया गया है। वर्ल्ड रेसलिंग में यानी कि जो इंटरनेशनल मैचेस हैं उनमें पार्टिसिपेट भी किया जा रहा है इनके द्वारा। 23 अगस्त 2023 को यूडब्ल्यूडब्ल्यू ने बैन लगा दिया था रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया पे, ध्यान रखिएगा। अगला, हाँ, यूडब्ल्यूडब्ल्यूडी फॉर्म हुआ था 1912, हेडक्वार्टर लॉसाने स्विट्जरलैंड में, मेंबरशिप 176 नेशनल फेडरेशन इसकी मेंबर हैं और प्रेसिडेंट इसके कौन है? नेनाद, नेनाद लालोविक। अगला प्रश्न, मिस वर्ल्ड का कौन सा संस्करण 18 फरवरी से 9 मार्च तक भारत में आयोजित किया गया था? तो बेसिकली भारत में आयोजित किया गया था इस बार का मिस वर्ल्ड ब्यूटी पेजेंट, यानी कि मिस वर्ल्ड इस बार भारत में आयोजित किया गया था। और ये कौन सा था? ये थी इकहत्तरवीं प्रतियोगिता, seventy first session, seventy first edition है, इकहत्तरवां संस्करण। ये 2023 में होना था लेकिन 2024 के, ठीक है, मार्च में आयोजित किया जा रहा है। कहां पर? तो Jio world convention centre Mumbai, यहां पर आयोजित किया गया। और अगेन जो मिस वर्ल्ड इस बार बनी है, कौन बनी है मिस वर्ल्ड? नाम याद रखिएगा, मिस वर्ल्ड 2023 ये बनी है, ठीक है, Kristina, Kristina Sizkova of the Czech Republic, Czech Republic की क्रिस्टीना सिजकोवा बनी है। और अगेन ऐसा होता है जो इस साल मान लीजिए ब्यूटी पेजेंट बनेगा तो पिछले साल जो बनेगा वो उनको ताज पहनाएगा। तो इसके पहले कौन बना था? ये बनी थी, ठीक है, कैरोलिना, कैरोलिना बिलास्वाका ऑफ पोलैंड। तो इन्होंने ताज पहना करके, ताजपोशी करके काम कंप्लीट कर दिया है। इंडिया ने इसके पहले होस्ट किया था सेशन 1996 में। सोचिए 1996 के बाद से इंडिया में कोई भी, कोई भी मिस वर्ल्ड पेजेंट या मिस वर्ल्ड का कोई भी एडिशन आयोजित नहीं किया गया था, बल्कि हर साल इसका आयोजन किया जाता है।
अगेन चिल्लर, मनुषी चिल्लर जो हैं was the most recent Indian to win the pageant having bagged the crown in 2017। 2017 में मनुषी चिल्लर ने इसको जीता था, उसके बाद से और कोई इंडियन अभी तक नहीं जीता है। इसके पहले मनुषी चिल्लर के पहले रीता फारिया पावेल, ऐश्वर्या राय, डायना हेडन, युक्ता मुखी और प्रियंका चोपड़ा जोनास ये इस कंपटीशन को जीत चुकी हैं, जीत चुकी हैं यानी कि मिस वर्ल्ड रह चुकी हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। National productivity day is celebrated every year in on twelfth Feb. प्रत्येक वर्ष 12 फरवरी को नेशनल प्रोडक्टिविटी डे यानी कि राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस मनाया जाता है। इसकी थीम क्या है इस बार की? तो बेसिकली इसकी थीम की अगर हम बात करें तो ये है artificial intelligence productivity engine for economic growth. AI का जो बढ़ता बोलबाला है उसको प्रोडक्टिविटी में लाना यानी कि उससे उत्पादकता को बढ़ाना। प्रोडक्टिविटी का मतलब ही क्या है? उत्पादकता। जैसे वर्क प्रोडक्टिविटी, तो कार्य करने की क्षमता को बढ़ाना भी क्या होता है? वर्क प्रोडक्टिविटी होता है। इस बात को ध्यान रखिएगा। तो ये नेशनल प्रोडक्टिविटी डे याद रखिएगा कब मनाया जाता है? 12 फरवरी को। और डे की थीम बहुत इंपॉर्टेंट होती है आप सभी के लिए, तो थीम आपको मैंने बता ही दी है, इस बात को ध्यान रखिएगा। चलिए आगे आते हैं अगला प्रश्न। Recently in February 2024, Gupteshwar forest has been declared a biodiversity heritage site. In which state is it located? ये जो बायो हेरिटेज साइट है ये कहां पर लोकेटेड है, इसका नाम क्या है? गुप्तेश्वर फॉरेस्ट। तो बेसिकली ये लोकेटेड है उड़ीसा में। गुप्तेश्वर फॉरेस्ट बायोडायवर्सिटी हेरिटेज यानी कि जैव विविधता विरासत स्थल में लाया गया है इसे, गुप्तेश्वर फॉरेस्ट। तो दिमाग में रखिएगा गुप्तेश्वर फॉरेस्ट कहां पर है, ये उड़ीसा के कोरापुट जिले में स्थित है, कोरापुट जिले में, जो कि फोर्थ बायोडायवर्सिटी हेरिटेज भारत की बन गई है, चौथी बायोडायवर्सिटी हेरिटेज, ध्यान रखिएगा। तो थ्री आर कौन कौन सी हैं? यह है मंदसारू बायोडायवर्सिटी हेरिटेज, ठीक है, then in Kandhamal district, Mahendragiri BHSA in Gajapati district and and Gandhamardan, ठीक है, bio heritage in Bargarh and Bolangir district. तो ये लोकेटेड है उड़ीसा में। तो ये चौथी है, ये तीन ऑलरेडी हैं जिनके नाम मैंने यहां पर आपको बता दिए। बैट्स यानी कि चमगादड़ की कुल आठ प्रजातियां यहां पर पाई जाती हैं। ओवरऑल सोलह प्रजातियां हैं जिसमें से आठ प्रजातियां यही इसी गुप्तेश्वर फॉरेस्ट में पाई जाती हैं। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न। Sindhu Ganapati has been appointed as the first trans women travelling ticket examiner. पहली ट्रांस वीमेन, ट्रांस वीमेन यानी कि थर्ड जेंडर, थर्ड जेंडर, ठीक है, क्योंकि अब थर्ड जेंडर भी कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सकता है, तो इन्होंने भी कंपटीशन में पार्टिसिपेट बन गया और ये पहली ट्रांस वीमेन टीटीई बन गई हैं, टिकट ट्रैवलिंग टिकट एग्जामिनर। तो इनको कौन सी रेलवे में टीटीई की नौकरी मिली है? तो टीटीई की इनकी नौकरी मिली है साउथर्न रेलवे में। नाम याद रखिएगा सिंधु गणपति।
क्या नाम याद रखना है? सिंधु गणपति। ये हैं सिंधु गणपति और ये टीटीई बन गई हैं साउथर्न रेलवे यानी कि दक्षिण रेलवे में, भारत की पहली ट्रांस वुमेन टीटीई। बस इतना ध्यान में रखना है, दैट्स इट। 37 एज की हैं, 37 एज की हैं और ये भारत में टीटीई के पद पर आ गई हैं। चलिए आगे आते हैं। Electoral bond scheme for political funding declared unconstitutional by the Supreme Court when the scheme was launched. Electoral bond के बारे में अब तक आपने बहुत सारी न्यूज सुन ली होगी, बहुत ज्यादा चर्चा में रहे basically electoral bond. Electoral bond यानी कि चुनावी बॉन्ड, ये जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं इनके लिए चंदा लेने का एक माध्यम था। लेकिन सबसे बड़ी बात यह थी इसमें चंदा देने वाले के बारे में कुछ भी पता नहीं चल पाता था किसने किस पार्टी को कितना फंड दिया है। तो अगेन परिवर्तन करके, बहुत सारे अधिनियमों में परिवर्तन करके इस इलेक्टोरल बॉन्ड के प्रोसीजर को लाया था। इंडिया में सिर्फ एक बैंक है जो इलेक्टोरल बॉन्ड को बेचता था, जिसका नाम था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। यही जारी करता था। कोई भी कितने भी रुपए का इलेक्टोरल बॉन्ड परचेज कर सकता था और जिस पॉलिटिकल पार्टी को दे देगा वो पॉलिटिकल पार्टी इसको एसबीआई से ही भुना सकती है, यानी कि उसका पैसा अपने खाते में ले सकती है। तो अब अगेन चुनाव आयोग ने इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया और सारा डेटा रिलीज करने को कहा था। तो इससे रिलेटेड आपने बहुत सारी कंट्रोवर्सीज देखी होंगी। उन उन कंपनियों ने चंदा दिया जो खुद लॉस में थी, बल्कि लॉस मेकिंग कंपनीज कभी भी चंदा नहीं दे सकती थी, ये बात ध्यान रखिएगा। लेकिन बदलाव किया गया। इस स्कीम को भारत में 2018 में शुरू किया गया था, यानी कि 2019 वाला जो चुनाव था उसके पहले इस स्कीम को शुरू किया गया था। तो लैंडमार्क जजमेंट, जो कि भारत के चीफ जस्टिस रहे डी वाई चंद्रचूड़, अभी भी यही हैं, इन्हीं के द्वारा इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया गया, क्योंकि यहां पर पैसे देने वालों की जानकारी नहीं मिल पाती थी। तो 2 जनवरी 2018 को इस स्कीम को भारत में लॉन्च किया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित किया under article nineteen A one A of the constitution, ठीक है, इसके अंतर्गत affecting the freedom of speech and expression, ठीक है, एक तो violates the right to information, RTI को वायलेट कर रहा था, ठीक है, ऑफ द सिटीजन, नागरिकों के नागरिकों को पता नहीं चल पा रहा था। दूसरा affecting the freedom of speech and expression under article nineteen one A, उन्नीस के एक के अंतर्गत, ठीक है, वन ए इसके अंतर्गत राइट टू स्पीच है, तो उसको भी वायलेट कर रहा था। दैट्स वाई इसको क्या कर दिया गया, खत्म कर दिया गया। तो अब तो आपको पता है डेटा भी आ चुका है, जारी किया जा चुका है, पूरी डिटेल आपके सामने है, मेंशन्ड है, आराम से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। बिफोर 2017 क्या था, कंपनी एक्ट में अमेंडमेंट कर दिया गया था कि कोई भी कंपनी जो लॉस मेकिंग कंपनी है in India were not allowed to make constitution, लेकिन फिर कंपनी एक्ट में बदलाव कर दिया गया और ये जो रिस्ट्रिक्शन थी हटा दी गई थी।
अगला प्रश्न, Japan fell into recession and lost its position at the world's कौन से नंबर की लार्जेस्ट इकोनॉमी? इंडिया की बात करें तो इंडिया पांचवें नंबर की सबसे बड़ी इकोनॉमी है, पांचवें नंबर की सबसे बड़ी इकोनॉमी है इन टर्म्स ऑफ जीडीपी, और तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी है in terms of PPP, purchasing power parity. याद रखिएगा फिफ्थ लार्जेस्ट है India, India in terms of GDP, in terms of GDP, और थर्ड लार्जेस्ट है इन टर्म्स ऑफ पीपीपी यानी कि परचेजिंग पावर पैरिटी। ये बात दिमाग में बहुत अच्छे से रखना है। लेकिन बात यहां जापान की हो रही है, भारत का जो भी सिस्टम था वो नहीं बदला है, वो नहीं बदला है, लेकिन जापान जो है वो चौथे से गिर गया, ठीक है, मतलब तीसरे से गिर के चौथे पे आ गया है। तो अगेन थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी से हट करके फोर्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी पे आ गया। तो Japan economy is now the world fourth largest and fell behind Germany. तो तीसरे पर अब आ गई है जर्मनी और चौथे पर, चौथे पर कौन आ गया है? जापान। तो तीसरा चौथा वाला इंटरचेंज हो गए हैं, पहले चौथे पर जर्मनी था, तीसरे पे जापान था, क्योंकि नंबर वन पे है यूएस, नंबर टू पे चाइना की बात होती है, ठीक है। तो अगेन यहां पर याद रखिएगा थर्ड फोर्थ फिफ्थ इस तरीके से चीजें बदल गई थोड़ा सा। चलिए आगे आते हैं। Defence Minister Rajnath Singh unveiled a life size statue of General Bipin Rawat in which city? General Bipin Rawat ये देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बने थे, लेकिन 2000 अगेन अगेन हाल ही में अगर बात करें 2021 में प्लेन क्रैश में इनकी मृत्यु हो गई थी, तो उसके बाद इनका लाइफ साइज स्टैचू, ये रहने वाले थे देहरादून के, तो देहरादून में ही ये स्टैचू इनका लगाया गया है। देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इनके स्टैचू का इनॉग्रे, इनॉग्रेशन किया है यहाँ पर। कहाँ पर? ठीक है, तो Tons Bridge School, Tons Bridge School of Dehradun, ये first chief of defence staff थे, ध्यान रखिएगा यहाँ पर बहुत अच्छे से। तो अगेन दिसंबर 8 2021 को कुनूर इन तमिलनाडु में इनकी मौत हो गई थी। इनके साथ इनकी पत्नी और 12 और, मधुलिका रावत इनकी पत्नी का नाम था, और 12 और लोग थे, ठीक है, जो कि एक्सपायर हो गए थे प्लेन क्रैश में। और वर्तमान में चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है? याद रखिएगा दूसरे और वर्तमान में यह है जनरल अनिल चौहान। कौन है? जनरल अनिल चौहान। और इनके ऊपर कौन होता है फिर? तीनों आर्म्ड फोर्सेस का जो मेन हेड होता है वो होता है देश का राष्ट्रपति। आगे, who has become India's fourth largest run maker in international cricket. International cricket में भारत के सब चौथे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी का नाम बताइए, और ये कौन बन गए हैं दोस्तों, जल्दी से बताइए आप सभी लोग, ठीक है, कौन बन गए हैं यहाँ पर? विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, रोहित शर्मा, विराट कोहली, अनिल चौहान। उसका सही ऑप्शन है दोस्तों रोहित शर्मा, ठीक है, रोहित शर्मा इंडियन स्किपर है रोहित शर्मा, ठीक है। Former speaker Sourav Ganguly to become the fourth highest run maker in international cricket. अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में चौथे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले व्यक्ति बन गए हैं। रोहित ने यह फीट कहां पर? तो इंग्लैंड के अगेंस्ट में चौथा टेस्ट राजकोट में चल रहा था, तभी इन्होंने ये फीट अपने नाम करी है। मैच में रोहित ने अपना 11वां टेस्ट शतक बनाया, एक सौ छियानवे गेंदों में 14 छक्कों और चौदह चौकों और तीन छक्कों की मदद से 131 रन की पारी खेली। उनके रन छाछठ दशमलव तिरासी के स्ट्राइक रेट से आए। आपको बस दिमाग में इतना रखना है कि चौथे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले। अब अगेन अगला प्रश्न है, recently Rachna Kumari has been banned for 12 years for doping, she was associated with which game? Doping का मतलब डोप टेस्ट होता है। अगेन किसी भी गेम में कुछ चीजें प्रतिबंधित होती हैं जिनका सेवन आप नहीं कर सकते, उनका सेवन अगर आप करते हो तो आपको एक्स्ट्रा एनर्जी मिल जाएगी, दूसरों से एक्स्ट्रा पावर आपके अंदर एट दैट टाइम आ जाएगी, तो आप गेम जीत सकते हो। इसलिए डोप टेस्ट समय समय पर जितने भी एथलीट हैं उनका किया जाता रहता है, और डोप टेस्ट से आप मना करेंगे तब भी आपके ऊपर बैन लग जाएगा। और डोप टेस्ट में अगर दोषी पाए जाते हैं तो जो मेडल आपने जीते होंगे एट दैट टाइम, तो वो मेडल तो आपसे छीन ही लिए जाते हैं और बाकी कुछ सालों का बैन लगाया जा सकता है। तो बेसिकली ये जो है, ठीक है, रचना कुमारी, इन पर बैन 12 सालों का लगा दिया गया है। ये किससे रिलेटेड हैं? हैमर से रिलेटेड है, हैमर थ्रोवर हैं, हैमर थ्रोवर, ठीक है। रचना कुमारी 12 सालों का बैन लग दिया, ठीक है, falling dope test, dope test में ये फेल कर गई हैं। इन्होंने स्टेरॉयड इस्तेमाल करी थी, ठीक है, स्टेरॉयड इस्तेमाल करी थी, इसी स्टेरॉयड के इस्तेमाल की वजह से पर 12 वर्षों का बैन लगा दिया गया। चलिए अगला, Dattaji Rao Gaikwad passed away recently at the age of 95, he was related to which which sport? तो दत्ताजी गायकवाड़ की बात करें तो दत्ताजी राव गायकवाड़ ये क्रिकेट से संबंधित थे और ये इंडिया के oldest test cricketer and former captain थे, भारतीय टीम के पूर्व कप्तान और सबसे पुराने टेस्ट प्लेयर, ठीक है। तो Gaikwad who was the father of the former India opener and national coach Anshuman Gaekwad, ठीक है, अंशुमन गायकवाड़ के पिताजी थे, तो ये पंचानबे वर्ष की उम्र में एक्सपायर हो गए। अगला, as per state of India digital economy report 2024, what is India's global rank in digital economy? Digital अर्थव्यवस्था में जिस तरीके से भारत डिजिटली रूप से आगे बढ़ रहा है, तो ये डिजिटल इकोनॉमी जहां डिजिटल पेमेंट करते हो, डिजिटल सारे काम हो जाते हैं आपके, तो ये डिजिटल इकोनॉमी में भारत तीसरे नंबर पर है, थर्ड सबसे बड़ी डिजिटल इकोनॉमी भारत बन गया है। सबसे ऊपर आप जानते ही हैं अमेरिका है यहां पर। तो India has cemented its position as the third largest digitized nation in the world, ठीक है, trailing only behind the US and China. तो अमेरिका और चाइना ये दो सबसे बड़े डिजिटल नेशन हैं। उसके बाद तीसरे नंबर पर आ जाता है भारत, तीसरा, ठीक है। तो अगेन लार्जेस्ट इकोनॉमी में भी अमेरिका और चाइना ऊपर हैं, डिजिटली में भी यहाँ पर अमेरिका और चाइना ऊपर हैं। आप देख सकते हैं यूएस, चाइना, इंडिया, चौथे पर यूके, पांचवें पर जर्मनी है यहाँ पर। भारत में स्टेट की बात करें तो डिजिटल स्टेट में सबसे ऊपर आता है कर्नाटका, फिर महाराष्ट्र, तेलंगाना, फिर गुजरात, फिर हरियाणा, ठीक है। अगला प्रश्न, who has been elected as the speaker of Bihar Legislative Assembly?
बिहार में सत्ता परिवर्तन हुआ, नीतीश जी नौवीं बार पलटी मार लिए। किधर से पलटी मार लिए? पहले किसके साथ थे? आरजेडी के साथ थे, लालू यादव जी की पार्टी, ठीक है। अब वापस से, ठीक है, भाजपा में मिल गए। सरकारें बदल गई, लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ही रहे, तो विधानसभा वगैरह सब बदल गई, नए स्पीकर बने। और स्पीकर कौन बने हैं? ये बने हैं नंद किशोर यादव। तो बिहार लेजिस्लेटिव असेंबली के नए स्पीकर के रूप में नंद किशोर का चयन हो गया है। नंद किशोर नाम याद रखिएगा, that's it. Post office speaker, speaker क्या होता है? विधानसभा का अध्यक्ष होता है। विधानसभा कैसे चलेगी कैसे नहीं चलेगी, ये सब काम किसका होता है? स्पीकर का होता है। तो स्पीकर भी एक एमएलए ही होता है। तो Nand Kishore was elected MLA for the first time in 1995, ठीक है, 1995, सात बार के एमएलए रह चुके हैं, ध्यान रखिएगा यहां पर। चलिए आगे आते हैं। 22nd Law Commission submitted a report, law on matrimonial issues relating to non-resident Indians and overseas citizens of India. Who is the chairman of the 22nd Law Commission? बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? अभी मैं बाईसवें विधि आयोग की एक रिकमेंडेशन के बारे में आपको बताऊंगा। तो इसके बेसिकली जो हेड हैं वो हैं जस्टिस ऋतुराज अवस्थी। बाईसवां विधि आयोग कार्य कर रहा है। बेसिकली बाईसवें विधि आयोग में मैट्रिमोनियल चर्चाएं करी गई हैं। बेसिकली बात यहां पर करी गई है किसके बारे में, ठीक है, जो भारत के बाहर रह रहे हैं, ठीक है, नॉन रेजिडेंट इंडियंस और ओवरसीज इंडियंस, ठीक है, उनके बारे में बात करी गई है यहां पर कि ये अगर बाहर किसी भी प्रकार की कोई शादी करते हैं तो वो रजिस्टर्ड होनी चाहिए, उन पर भी मैट्रिमोनियल के जो लॉज हैं वो अप्लाई होने चाहिए जैसे भारत में और सभी पर अप्लाई होते हैं, क्योंकि वो सिटीजन्स कहाँ के, इंडिया के ही हैं, तो चाहे वो एनआरआई हो चाहे ओवरसीज सिटीजन्स हो, उनकी सबकी शादी भारत में रजिस्टर्ड होनी चाहिए। ये बिल यहां पर प्रस्तुत किया गया था, इसी की बात यहां पर बताई जा रही है, ठीक है। अगला, which is the following country has legalized same sex marriage? Same sex marriage यानी कि समलैंगिक विवाह को किसने अनुमति दे दी, यानी कि लड़का लड़के से शादी कर सकता है, लड़की लड़की से शादी कर सकती है, समलैंगिक विवाह। तो बेसिकली ग्रीस ने अलाउ कर दिया है। भारत में भी इसकी बात उठी थी, चर्चाएं उठी थी, बट सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया, कहा ये सब काम संसद का है, संसद अगर ऐसा कुछ रूल बनाती है जहां से क्लैरिफिकेशन मिल सके, लेकिन हम इसको लागू नहीं कर सकते, हम इसको अलाउ नहीं कर सकते, इंडिया का कल्चर अभी इस बात को अलाउ नहीं करता है। तो बेसिकली सेम सेक्स मैरिज आप समझ गए होंगे। अभी हाल ही में एशिया के दो नेशंस ने भी सेम सेक्स मैरिज को अलाउ कर दिया है, वो एक है नेपाल, ठीक है, नेपाल अपने, ठीक है, एलजीबीटीक्यू कल्चर के लिए जाना जाता है नेपाल, और दूसरा जो देश है वो है थाईलैंड। तो नेपाल और थाईलैंड ये एशिया के दो देश हैं जिन्होंने क्या कर दिया है, जिन्होंने अलाउ कर दिया है। अगला, Ravichandran Ashwin has become the Indian and bowler in the world to take 500 wickets in test history. Test history में सबसे 500 से ऊपर विकेट लेने वाले ये कौन से नंबर के इंडियन, सेकंड इंडियन बन गए हैं, सेकंड दूसरे भारतीय और नौवें नंबर पर, नौवें पूरे वर्ल्ड में, तो पूरे विश्व में नौवां स्थान, भारत में दूसरा स्थान आ गया है टेस्ट में विकेट लेने के लिए। किसका? रविचंद्रन अश्विन का, यहां पर ध्यान रखिएगा। तो 500 test wicket at the Niranjan Shah stadium यहां पर इन्होंने पूरे कर लिए। Ashwin became the second Indian to take 500 wickets after Anil Kumble. Number one पे अनिल कुंबले हैं, अनिल कुंबले ने 619 विकेट लिए हैं। उसके बाद बात आती है यहां पर रविचंद्रन अश्विन। श्रीलंका के जो मुथैया मुरलीधरन हैं वो 800 विकेट के साथ सबसे ऊपर हैं पूरे वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में। Ashwin also became India's highest wicket taker by taking 96 wicket in the test cricket against England, surpassing B S Chandrasekhar. तो इंग्लैंड के अगेंस्ट में भी ये सबसे ज्यादा विकेट बनाने वाले इंडियन क्रिकेटर हैं। अब लिस्ट यहां पर देख लीजिएगा पूरे वर्ल्ड के, सबसे ऊपर है मुथैया मुरलीधरन, 800 विकेट हैं यहां पर। शेन वॉर्न की बात आती है 708 विकेट हैं। फिर जेम्स एंडरसन की बात आती है 696 हैं। और फिर चौथे नंबर पर भारत से अनिल कुंबले 619, फिर रविचंद्रन अश्विन की बात यहां पर हो रही है, देख सकते हैं 500 विकेट्स इन्होंने पूरे कर लिए हैं। अगला प्रश्न, In February 2024, PM Narendra Modi has laid the foundation stone for Sikkim first railway station. Sikkim का पहला रेलवे स्टेशन, सिक्किम में अभी तक रेलवे स्टेशन नहीं था, तो अब रंगपो जो रेलवे स्टेशन सिक्किम में बनेगा यह सिक्किम का पहला रेलवे स्टेशन होगा। इसकी फाउंडेशन स्टोन नरेंद्र मोदी जी ने रख दी है और यह सिक्किम का पहला रेलवे स्टेशन होगा दोस्तों। Design of the Rangpo railway station will draw inspiration from the rich culture, heritage and architecture of Sikkim. तो सिक्किम का जो कल्चर है उसी को रिप्रेजेंट करेगा ये स्टेशन, वैसी ही इसकी बिल्डिंग बनाई जाएगी। In which country has the world third largest mosque? विश्व का तीसरा सबसे बड़ा जो मस्जिद है कहां पर बनाया गया है? दो सबसे बड़े तो सबको पता है, मक्का और मदीना, ठीक है, मक्का और मदीना सऊदी अरब में है। उसके बाद तीसरे नंबर का सबसे बड़ा मस्जिद बनाने जा रहा है अल्जीरिया, अल्जीरिया में बन रहा है, ठीक है। अल्जीरिया ने इसका कंफर्मेशन दे दिया है और इनॉग्रेट कर दिया, बन के तैयार हो गया तीसरी। और इसकी ये जो मीनारेट है, ठीक है, यानी कि जो मीनार है, ये वर्ल्ड की सबसे बड़ी मीनार है, किसी भी मस्जिद में इससे ऊंची मीनार नहीं है, तो सबसे ऊंची मीनार है। और इसका नाम रखा गया ग्रैंड मॉस्क्यू ऑफ अल्जीयर्स, ठीक है, on the North African nations Mediterranean coast line, ठीक है। अल्जीरियन प्रेसिडेंट हैं अब्दुल माजिद तैबून, इनके द्वारा इसको इनॉग्रेट किया गया है। लोकली इसे द जामा एल दजैर के नाम से जानते हैं, जामा अल दजैर। वर्ल्ड टॉलेस्ट मीनारेट है 265 मीटर की, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में भारत टेक्स, टेक्स का मतलब है टेक्सटाइल, टेक्सटाइल यानी कि कपड़े की बात हो रही है यहां पर, तो टेक्सटाइल का यह सबसे बड़ा इवेंट है और वर्ल्ड लेवल पर होता है, कभी भारत में, कभी यूएई में, कभी फ्रांस में, कभी कहीं। तो भारत के नई दिल्ली में भारत मंडपम और यशोभूमि, ये जो international exhibition and convention centre हैं, वहीं पर इसको लगाया गया है। भारत टेक्स, याद रखिएगा, भारत टेक्सटाइल, टेक्सटाइल भारत मंडपम में इसका उद्घाटन मोदी जी ने किया है और ये बहुत बड़ा फेयर होता है, ठीक है। बहुत सारे वर्ल्ड के टेक्सटाइल से रिलेटेड लोग आते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं, वर्कशॉप होती हैं और व्यूज एक्सचेंज किए जाते हैं।
अगला, Under which program has PM Modi reached the world largest cooperative grain storage scheme across the country in February 2024? हर साल भारत में आप देखते हो बहुत सारा अनाज इसलिए खराब हो जाता है कि उसके भंडारण की एक प्रॉपर सुविधा नहीं है। तो भंडारण को बढ़ाने के लिए सबसे बड़ी स्कीम लॉन्च करी गई है जिसके अंतर्गत बहुत सारे स्टोर बनाए जाएंगे पूरे भारतवर्ष में। और ये किस योजना के अंतर्गत? तो सहकार से समृद्धि प्रोग्राम। ये प्रोग्राम का मेन टाइटल है सहकार से समृद्धि। और भारत के सहकारिता मंत्री हैं अमित शाह, पहले भी वही थे, अभी भी वही हैं, गृह मंत्री भी हैं, सहकारिता मंत्री भी हैं, तो उन्हीं के साथ में इसको लॉन्च किया गया है। ए 1.25 लाख करोड़, 1.25 लाख करोड़ की ये परियोजना है जिसके अंतर्गत पूरे भारतवर्ष में थाउजेंड ऑफ गोडाउन्स और वेयरहाउस को क्या किया जाएगा, कॉन्स्ट्रक्ट किया जाएगा, बनाया जाएगा अगले 5 वर्षों में। और 700 लाख टन की जो स्टोरेज कैपेसिटी है ये क्रिएट करी जाएगी इस योजना के अंतर्गत। सहकार से समृद्धि याद रखिएगा। अगला, PM Narendra Modi revealed the name of 4 astronauts who have been selected for the Gaganyaan mission. Gaganyaan mission के लिए 4 एस्ट्रोनॉट को सिलेक्ट कर लिया गया है। Who among the following astronaut is not the part of Gaganyaan mission? कौन गगनयान मिशन का पार्ट नहीं है? तो बेसिकली प्रशांत कृष्ण गगनयान का हिस्सा नहीं है, बाकी 3 आप देख रहे हो, चारों नाम मैं आपको बता देता हूं। ये चारों लोग रशिया में गए हैं ट्रेनिंग के लिए, रशिया में ट्रेनिंग मिलेगी, उसके बाद गगनयान, गगनयान जो भारत का फर्स्ट क्रू मिशन है अंतरिक्ष को, अंतरिक्ष पर ले जाने का, तो ये क्रू मिशन है पूरा का पूरा। 4 इंडियन एयरफोर्स ऑफिसर हैं, ठीक है। अगेन इनका नाम याद रखिएगा कौन कौन है, group captain Prashanth Balakrishnan, group captain Ajit Krishnan, group, group captain Angad Pratap और विंग कमांडर शुभांशु शुक्ला। ये 4 लोगों को चुना गया है, ठीक है। रशिया में इनकी प्रॉपर ट्रेनिंग होनी है और इसरो का गगनयान 2025 में जाना है, ठीक है, और 2024 तक कंप्लीट होना है इसका इनिशियल फेज, यानी कि इस वर्ष के अंत तक इसका इनिशियल फेज भी कंप्लीट कर लिया जाएगा। अगला प्रश्न, भारत के दूसरे लोकपाल, लोकपाल जो कि भ्रष्टाचार से संबंधित जांच कर सकता है और देश के प्रधानमंत्री भी अगर भ्रष्टाचार में लिप्त पाए जाते हैं तो उनकी भी जांच करने का अधिकार लोकपाल को है, यानी कि करप्शन से रिलेटेड सबसे बड़ी संस्था लोकपाल है। तो पहले लोकपाल भारत के कौन थे ये मुझे बताइए। अभी दूसरे लोकपाल नियुक्त किए गए हैं और इनका नाम है justice A M Khanwilkar. Appointment राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। तो जस्टिस अजय मानिक राव खानविलकर ये भारत के नए लोकपाल बन गए हैं। ये फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जज रह चुके हैं। Justice Lingappa Narayana Swamy, justice Sanjay Yadav and justice Rituraj Awasthi will be the judicial member of the Lokpal. ये सभी मेंबर हैं और हेड हैं अजय राव, अजय मानिक राव खानविलकर।
The other members of Lokpal are Sushil Chandra, Pankaj Kumar and Ajay Tirkey. Justice Khanwilkar will be the second Lokpal in India. ठीक है, पिनाकी चंद्र घोष ये पहले लोकपाल थे, इनको रिप्लेस करके जो कि मई 2022 में रिटायर हो गए थे, उसके बाद अब इनको, अब इनको लिया गया है यहां पर। ठीक है, ध्यान रखिएगा, जस्टिस, जस्टिस अजय मानिकराव खानविलकर। तो उम्मीद करता हूं आपको सेशन पसंद आया होगा। इतना ही आज के सेशन में, हमारी आपकी अब मुलाकात होगी कल सुबह 8 बजे। तो कल सुबह 8 बजे जुड़ना मत भूलिएगा। Thank you.